अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, हमने पहले यूनिट 30 ट्रिग्नोमेट्री का सिलेक्ट किया था for the MCQs and blanks. तो आज हम करने जा रहे हैं unit 22 basic statistics का, जिसमें 10 MCQs हैं आपके पास, उनको जो है वो हम डिस्कस करेंगे और उससे फिर आपको रिवाइज भी होगा कुछ टॉपिक्स, मीन, मीडियन, मोड वगैरह जो भी इसमें टॉपिक्स थे। तो हम करने जा रहे हैं इसके MCQs. तो आपके पास अगर बुक है तो आप बुक को देखें ताकि आपको मैं MCQs जो है वो समझाता जाऊं और उनका जवाब भी बताता जाऊं। तो उसका फर्स्ट नंबर MCQs है कि arithmetic mean is based on the use of dash observations of data. कि अर्थमेटिक मीन जो है वो किस पे बेस करता है, यानी किसके यूज़ पे जो है वो हम, किसके बिना पे जो है वो हम मालूम करते हैं कि मिडल ऑब्जर्वेशंस होती हैं उसके, उसके बिना पे नहीं, मिडल के बिना पे नहीं। मिडल वैल्यूज़ जो है ना फिर वो हम यूज़ करते हैं जब हम मीडियन मालूम करते हैं तो उसमें हम बीच वाली वैल्यू जो है वो उसको कंसीडर करते हैं। एक्सट्रीम वैल्यूज़ नहीं, एक्सट्रीम का माना ये होता है कि पहली और आखिरी, नहीं, ऐसा भी नहीं होता। इसमें हम क्या करते हैं उसकी सारी वैल्यूज़ को जो है वो यूज़ करते हैं। अर्थमेटिक मीन मालूम करने का तरीका ये होता है ना कि सारी वैल्यूज़ को आप सम करो और फिर उनको डिवाइड करो टोटल नंबर ऑफ़ वैल्यूज़ से, यानी 10 वैल्यूज़ हैं तो उनको सम करके 10 से डिवाइड करो, तो सारी वैल्यूज़ को जो है वो हम यूज़ करते हैं। पार्ट नंबर 2 है कि ungroup data must be ordered first. जो अनग्रुप डेटा होता है ना, अनग्रुप डेटा का माना ये होता है कि कोई भी आपको 10-12 नंबर्स गिवन है, 2 3 0 -1 7 8 इस तरह, तो उनको जो है ना आर्डर में रखना ज़रूरी है। किसके लिए, क्या फाइंड करने के लिए आर्डर में रखना ज़रूरी है? आर्डर में रखना मतलब पहले स्मॉल वैल्यूज़, फिर उससे बड़ी, फिर उससे असेंडिंग या डिसेंडिंग कह लें आप। तो अर्थमेटिक मीन के लिए या मोड के लिए या मीडियन या रेंज के लिए, अर्थमेटिक मीन के लिए ज़रूरी नहीं होता। अर्थमेटिक मीन में बस आपने सम करना होता है। मोड में, मोड में आपने क्या करना होता है कि जो वैल्यू ज़्यादा मर्तबा आई हो, बार बार इस्तेमाल हुई हो, जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल हुई हो, वो मोड होता है। मीडियन के लिए ना फिर वो ज़रूरी हो जाता है उसका आर्डर में रखना, असेंडिंग में रखना। तरतीब में होंगे तो फिर उसमें बीच वाली वैल्यू जो है वो मीडियन हो जाएगी। रेंज के लिए नहीं होता है। रेंज में क्या होता है कि सबसे बड़ी वैल्यू को माइनस करना होता है छोटी वैल्यू से, तो वो आप जज कर सकते हो भले वैल्यूज़ जो वो रेंडमली पड़े हों, तो उसका मीडियन जो है वो सही ऑप्शन है। Number of classes in the continuous frequency Table lies between five and, अब ये एक स्टैंडर्ड रेंज है, जब हम कंटिन्यूस फ्रीक्वेंसी बनाते हैं टेबल तो उसमें क्लासेस जो है वो हम फाइंड रखते हैं कि कितनी क्लासेस होनी चाहिए, कि हर क्लास में फिर इतने इतने होने चाहिए डेटा। तो उसका एक स्टैंडर्ड मेथड है कि फाइव से फिफ्टीन तक आप क्लासेस लें तो आपके पास रिज़ल्ट जो है वो फिर वो एक्यूरेट आएगी। कंप्लीट नहीं, मतलब वो फिर ज़्यादा सूटेबल रहता है कि फाइव और फिफ्टीन के बीच में हो तो बेहतर है। Mode of group data is obtained graphically using, अब हम जो है ना ग्रुप डेटा का मोड जब मालूम करते हैं तो हमारे पास फार्मूलाज हैं, टेबल्स वगैरह यूज़ करते हैं। तो एक और तरीका होता है ग्राफिकली, यानी ये जो हम हिस्टोग्राम, पॉलीगॉन, ओगिव वगैरह बनाते हैं, चार्ट बनाते हैं, तो वहाँ से भी हम मालूम कर सकते हैं। उसमें भी एक एक्सरसाइज है लास्ट में, उसमें क्वेश्चंस हैं उसके। तो वो हिस्टोग्राम जब हम बनाते हैं तो उससे बनाते हैं। हिस्टोग्राम होता है ना जो रेक्टेंगल्स बनाते हैं हम, फिर उसमें एक तरीक़ेकार है, वहाँ से हम जो है वो मालूम कर सकते हैं मोड किसी भी डेटा का। If data has outliers then dash is misleading. Data has outliers का माना ये होता है कि मिसाल के तौर पे आपके पास कोई डेटा है, जैसे कि मैंने किसी क्रिकेट में मैच में स्कोर बनाया है ज़ीरो और दूसरे मैच में टू बनाया है और तीसरे मैच में फिर जो है वो फोर्टी बनाया है, उसके बाद जो है फिर वो वन हंड्रेड थ्री बना दिया। अब ये डेटा जो शो है ना, ये ये आउटलायर्स शो कर रहा है कि एक ज़ीरो फिर टू फिर बड़ा जंप लग गया है फोर्टी तक, फिर उससे बड़ा जंप लग गया वन हंड्रेड थ्री तक। अब यहाँ पे जो इसका एवरेज हम मालूम करते हैं ना, एवरेज मालूम करने के हमारे पास तरीके होते हैं। मीन मालूम करने के लिए जैसे ज्योमेट्रिक मीन है, हार्मोनिक मीन है, अर्थमेटिक मीन है, तो इसमें फिर जो अर्थमेटिक मीन होता है ना, जैसे मैं इन चारों को प्लस करूँगा फिर डिवाइड करूँगा फोर से, तो जो जवाब आएगा ना वो इन चारों से दूर दूर रहेगा। या जैसे एक और एग्जांपल दूँ आपको कि वन टू थ्री और उसके बाद ट्वेंटी। अब देखें ये जो वैल्यूज़ हैं आपके पास, इनका अर्थमेटिक मीन आ तो जाएगा, एवरेज आ जाएगा, लेकिन वो फिर काफ़ी मिसलीडिंग करेगा इन्फॉर्मेशन की तरफ। जैसे मैं इनका अगर अर्थमेटिक मीन मालूम करूँ ना, one two three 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 six twenty six divided by four, तो उसका जवाब आएगा सिक्स पॉइंट फाइव। अब देखिए सिक्स पॉइंट फाइव है एवरेज किसी चार नंबर्स का। अब मैं ऐसे जनरली अगर आपको कहूँ कि सिक्स पॉइंट फाइव एवरेज है चार वैल्यूज़ का, तो वो चार वैल्यूज़ क्या होंगे, तो आप क्या करोगे सिक्स पॉइंट फाइव के आसपास वाले जवाब जो हैं वो आप बता सकोगे। ट्वेंटी का आपके जहन में नहीं आएगा, अगर ट्वेंटी का जहन में आया तो फिर वन टू थ्री का जहन में नहीं आएगा। तो ये मिसलीड करता है जब कोई डेटा में आउटलायर्स मौजूद हो, दूर दूर मौजूद हो। आउटलायर का माना होता है कि बाहर जो है वो फिर खड़ा हो उन वैल्यूज़ की सीक्वेंस से। तो यहाँ पे अर्थमेटिक मीन का जवाब जो है वो सही रहेगा।
ओके, उसके बाद है कि the arithmetic mean of zero ninety K ten hundred is forty, तो के की वैल्यू मालूम करो। देखें एक वैल्यू है आपके पास ज़ीरो नाइन्टी के टेन और हंड्रेड, इनका अगर अर्थमेटिक मीन में मालूम करूँगा तो एक दो तीन चार पाँच से डिवाइड करूँगा और कितना आता है अर्थमेटिक मीन, उसने बताया है कि चालीस आता है। तो यहाँ से के मालूम करो, तो यहाँ से के आसान है मालूम करना, आप इनको पहले सम कर लें। नाइन्टी और टेन हंड्रेड, हंड्रेड और हंड्रेड टू हंड्रेड प्लस के फाइव यहाँ पे हो रहा है डिवाइड, उस तरफ जाके होगा फोर्टी से मल्टीप्लाई, वो हो जाएगा टू हंड्रेड। तो के की वैल्यू ये उस तरफ जाएगा माइनस होगा तो ज़ीरो आ गया के आपके पास। सेवेंथ पार्ट है कि median and quartiles are dash in nature. ये जो मीडियन और क्वार्टाइल होते हैं ना, मीडियन तो मैंने आपको बताया था कि ये होती है बीच वाली वैल्यूज़, ठीक है ना, यानी ये पोजीशन के हिसाब से आपको मिलती है। जैसे ना ये आपके पास मिसाल के तौर पे वैल्यूज़ हैं ज़ीरो वन टू थ्री और ये आ गया हंड्रेड, एक दो तीन चार पाँच वैल्यूज़ हैं। तो इनका अगर आपने मीडियन मालूम करना होगा ना तो वो होगा टू। ये असेंडिंग में लगी पड़ी है वैल्यूज़ आपके पास, जो बीच वाली वैल्यूज़ होगी वो हो जाएगी मीडियन। अब देखें टू इनका मीडियन है, बीच वाली वैल्यूज़ है, लेकिन इससे देखो कितना ये दूर है, इन सब के आसपास है। ये भी एक एवरेज जो है ना, एवरेज वाले तरीक़ेकार में शामिल होता है मीडियन, लेकिन ये सब पोजीशन से ताल्लुक़ है इसका, बाकी चीज़ों से इनका ताल्लुक़ नहीं है। तो ये पोजिशनल है मीडियन जो है वो। और क्वार्टाइल भी इस तरह होता है। क्वार्टाइल क्या होता है कि किसी भी डेटा में जो seventy five percent, twenty five percent से सेवेंटी फाइव परसेंट वाली वैल्यूज़ जो है वो, मिसाल के तौर पे वन टू थ्री फोर और फाइव। अब इसमें ये वैल्यू जो है ये पार्टीशन कर रही है ट्वेंटी फाइव और सेवेंटी फाइव में, ये है लोअर क्वार्टाइल। ये फोर जो है ये डेटा को सेवेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव में पार्टीशन कर रही है, सेवेंटी फाइव परसेंट इस तरफ, ट्वेंटी फाइव परसेंट इस तरह। तो ये हो गया अपर क्वार्टाइल। ये थ्री जो है ना ये मिडल क्वार्टर है, मिडल क्वार्टाइल। और मिडल क्वार्टाइल और मीडियन एक बात है, मीडियन फिफ्टी परसेंट इस तरफ कर देता है डेटा, फिफ्टी परसेंट इस तरफ, ये थ्री भी फिफ्टी परसेंट इस तरफ करा है, ये इस तरफ करा है। तो क्वार्टाइल भी बेसिकली पोजिशनल होता है, वो अपनी लोकेशन के बिना पे जाना जाता है। तो इनका कोई लॉजिक नहीं होता, कोई लॉजिकल वैल्यूज़ नहीं होता कि भाई इसका कोई लॉजिक है ये वो, ये सिर्फ जो है वो पोजिशनल होंगी, ठीक है।
अब एट पार्ट देखें, upper quartile divide data in. Upper quartile जो है मैंने आपको बताया वो क्या करता है, वो डेटा को 75 से 25% में डिवाइड करता है, और लोअर क्वार्टाइल 25 से 75 और मिडल जो है वो 50-50। If data contain a number equal to zero, अगर किसी डेटा में ज़ीरो मौजूद होगा, अगर इस तरह ये ज़ीरो वन टू थ्री, अब इसका अर्थमेटिक मीन हो जाएगा। ज्योमेट्रिक मीन में हम क्या करते हैं, फिर वो मल्टीप्लाई वाला तरीका इस्तेमाल करते हैं, तो उसमें फिर वो ज़ीरो आ जाएगा जवाब इसका, तो भले आ जाए, लेकिन ज्योमेट्रिक मीन भी मालूम हो जाएगा। हार्मोनिक मीन में क्या होता है, रेसिप्रोकल्स लिया जाता है टर्म्स का। अब जब ज़ीरो किसी डेटा में मौजूद हो, रेसिप्रोकल करोगे उसको, तो फिर वो आपके पास मीनिंगलेस वैल्यूज़ आ जाएंगी। तो हार्मोनिक मीन जो है वो पॉसिबल नहीं है आपके पास, बाकी सारे हो जाते हैं। लास्ट है इसका कि if all numbers in data are equal, अगर किसी डेटा में सारे नंबर्स इक्वल हों तो फिर अर्थमेटिक मीन बराबर ज्योमेट्रिक मीन बराबर हार्मोनिक मीन, रेंज बराबर ज़ीरो, स्टैंडर्ड डेविएशन बराबर ज़ीरो या ऑल ऑफ these. देखें मिसाल के तौर पे आपके पास वैल्यूज़ है एक थ्री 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 थ्री, अब इसका अर्थमेटिक मीन मालूम करोगे ना, सबको प्लस करके ये फाइव वैल्यूज़ हैं, प्लस करोगे तो पंद्रह, डिवाइड करोगे फाइव से तो थ्री आएगा। ज्योमेट्रिक मीन मालूम करोगे, उसका भी तरीक़ेकार है, सबको मल्टीप्लाई करके फिर उसका पावर जो है फिर वो वन अपॉन फाइव दें, इसका भी जवाब थ्री आ जाएगा। हार्मोनिक मीन का भी वही जवाब आएगा। तो पहला ऑप्शन तो ठीक है, सही है। दूसरा ऑप्शन है कि रेंज ज़ीरो आएगा। रेंज भी ज़ीरो आएगा क्योंकि ला, लार्जर वैल्यू भी यही है, स्मॉलर भी यही है, तो रेंज इसका ज़ीरो आएगा। तीसरा कह रहा है कि स्टैंडर्ड डेविएशन ज़ीरो आएगा। स्टैंडर्ड डेविएशन का माना यह होता है कि इनका जो अर्थमेटिक मीन है असल जो भी होगा इसका, हमें पता है कि थ्री है, वो इन वैल्यू से डेविएट नहीं करता। स्टैंडर्ड डेविएशन का तरीक़ेकार है, फार्मूलाज है, स्क्वायर्स वगैरह, पर हम जनरल अगर डेविएशन की बात करें तो डेविएशन हो ही नहीं रही, क्योंकि इसका जो अर्थमेटिक मीन है वही वो खुद वैल्यूज़ हैं, यानी डेविएशन है ही नहीं हमारे पास यहाँ पे। तो ऑल ऑप्शन जो है वो फिर करेक्ट हो गया इसका।